मेरे प्यारे दोस्तों, आज का हमारा सब्जेक्ट है खाद्य विज्ञान के सिद्धांत तथा पोषण, जिसका पहला क्वेश्चन है, पोषण की स्थितियों का वर्णन कीजिए। चलिए देखते हैं इसका आंसर। पोषण की स्थितियां मनुष्य जिस प्रकार भोजन ग्रहण करता है वह उसके स्वास्थ्य को सीधे तौर पर प्रभावित करता है। सामान्यतः पोषण की दो प्रमुख स्थितियां देखी जा सकती हैं। नंबर एक सुपोषण, नंबर दो कुपोषण। चलिए देखते हैं सुपोषण के बारे में। सुपोषण अथवा उत्तम पोषण वह स्थिति है जब व्यक्ति पूर्ण रूप से स्वस्थ हो, उसमें कोई रोग के लक्षण न हो एवं वह अपनी आयु के अनुरूप क्रियाशील हो। जब व्यक्ति को उचित मात्रा में संतुलित आहार प्राप्त होता है तब वह सुपोषण की स्थिति में रहता है। इस स्थिति में व्यक्ति को आहार द्वारा सभी प्रकार के आवश्यक पोषक तत्व उचित एवं वांछित मात्रा में प्राप्त होते हैं। सुपोषित व्यक्ति के शरीर में सभी पोषक तत्वों का उपयोग भली प्रकार से होता है। यह स्थिति व्यक्ति के उत्तम स्वास्थ्य को बनाए रखने के लिए आवश्यक है। पारंपरिक तौर पर यदि व्यक्ति किसी भी रोग से ग्रस्त नहीं है तो यह माना जाता है कि वह स्वस्थ है। उत्तम स्वास्थ्य सुखी मानव जीवन की नींव है। ऑक्सफोर्ड इंग्लिश डिक्शनरी के अनुसार उत्तम स्वास्थ्य वह स्थिति है जब शरीर एवं मस्तिष्क दोनों स्वस्थ हों एवं उनके कार्य सुचारू रूप से संपादित हो रहे हों। स्वास्थ्य की सबसे अधिक प्रचलित परिभाषा विश्व स्वास्थ्य संगठन द्वारा दी गई है, जिसके अनुसार उत्तम स्वास्थ्य शरीर के केवल रोगों की अनुपस्थिति ही नहीं बल्कि वह पूर्ण रूप से शारीरिक, मानसिक एवं सामाजिक रूप से उत्तम स्थिति को प्राप्त करना है। एक स्वस्थ एवं सुपोषित व्यक्ति के शरीर में निम्न लक्षण पाए जाते हैं। नंबर एक, शरीर का सुविकसित होना। नंबर दो, आयु के अनुसार उचित लंबाई एवं भार प्राप्त करना। नंबर तीन, साफ एवं कांतिमान त्वचा। नंबर चार, स्वच्छ एवं कांतिमान नेत्र। नंबर पाँच, सुगठित शरीर जो मोटापे से ग्रसित न हो। नंबर छः, चमकीले बाल। नंबर सात, व्यक्ति को पर्याप्त भूख लगती है एवं पाचन संस्थान भली प्रकार कार्य करता है। नंबर आठ, व्यक्ति को नित्य समय पर गहरी निद्रा आती हो। नंबर नौ, मल एवं अन्य व्यर्थ पदार्थों का उचित निष्कासन एवं उत्सर्जन। नंबर दस, शरीर आसानी से गति करता हो। नंबर ग्यारह, शरीर के सभी अंग सामान्य रूप से कार्य करते हों। नंबर बारह, सभी ज्ञानेंद्रियाँ भली प्रकार अपना कार्य करती हों। नंबर तेरह, व्यक्ति की नाड़ी एवं रक्तचाप व्यक्ति की आयु एवं लिंग के अनुसार सामान्य हो। नंबर चौदह, शरीर उत्साहित एवं कार्य क्षमता युक्त हो। नंबर पंद्रह, व्यक्ति के शरीर में पर्याप्त रोग प्रतिरोधक क्षमता हो।
कुपोषण, चलिए देखते हैं। सुपोषण की विपरीत स्थिति को कुपोषण कहा जाता है। कुपोषण की स्थिति में व्यक्ति का शरीर कमजोर एवं रोगग्रस्त हो जाता है। व्यक्ति के आहार में यदि पोषक तत्वों की कमी हो अथवा पोषक तत्व आवश्यकता से अधिक मात्रा में उपस्थित हो तो वे शरीर में कुपोषण की स्थिति उत्पन्न कर सकते हैं। कुपोषण की स्थिति में व्यक्ति को असंतुलित मात्रा में पोषक तत्व प्राप्त होते हैं। कुपोषण की दो स्थितियां होती हैं। नंबर एक अल्प पोषण, नंबर दो अतिपोषण। अल्प पोषण का अर्थ है शरीर में एक या एक से अधिक पोषक तत्वों की कमी। अल्प पोषण की स्थिति में शरीर को पर्याप्त एवं आवश्यक मात्रा में पोषक तत्व प्राप्त नहीं हो पाते हैं। बच्चों में प्रोटीन ऊर्जा कुपोषण, विटामिन ए की कमी द्वारा उत्पन्न स्थिति रतौंधी, लौह लवण की कमी से उत्पन्न एनीमिया अल्प पोषण द्वारा उत्पन्न कुपोषण के उदाहरण हैं। अल्प पोषण मुख्य रूप से निम्न दो कारणों द्वारा उत्पन्न होता है। नंबर एक, व्यक्ति को पर्याप्त मात्रा में भरपेट भोजन उपलब्ध ना हो। नंबर दो, व्यक्ति को भरपेट भोजन तो उपलब्ध हो परंतु उपलब्ध भोजन में पौष्टिक तत्वों का अभाव हो। अल्प पोषण की दशा में व्यक्ति शारीरिक रूप से कमजोर हो जाता है, उसकी कार्य क्षमता कम हो जाती है, व्यक्ति को विभिन्न रोग एवं संक्रमण शीघ्र घेर लेते हैं। हमारा राष्ट्र आज उन्नति के मार्ग पर अग्रसर है, परंतु विभिन्न सर्वेक्षणों से यह ज्ञात होता है कि भारत में निम्न आय वर्ग के बच्चे एवं महिलाएं कुपोषण से ग्रसित हैं। बड़ी संख्या में बच्चे प्रोटीन ऊर्जा कुपोषण, विटामिन ए की कमी, एनीमिया जैसे रोगों द्वारा ग्रसित हैं। किशोरियों तथा महिलाओं में भी लौह लवण की कमी द्वारा उत्पन्न एनीमिया रोग बहुतायत में दिखाई देता है। पोषक तत्वों की अधिकता भी कुपोषण का कारण हो सकता है। इसको हम अतिपोषण द्वारा उत्पन्न कुपोषण की संज्ञा दे सकते हैं। मोटापा इसका उदाहरण है। यदि मोटापा इसका उदाहरण है। इस स्थिति में व्यक्ति आवश्यकता से अधिक ऊर्जा या कैलोरी अपने आहार में सम्मिलित करता है। यह अतिरिक्त ऊर्जा शरीर में वसा के रूप में संग्रहित कर ली जाती है। पोषण की स्थितियों को हम निम्न चित्र द्वारा भली प्रकार समझ सकते हैं। दोस्तों, इस चित्र को ध्यानपूर्वक देख लीजिए। सबसे पहले पोषण की स्थितियां, ये दो प्रकार। नंबर एक पहला है सुपोषण, फिर कुपोषण। कुपोषण दो प्रकार होता है, पहला अतिपोषण और अल्प पोषण। चलिए देखते हैं आगे।
कुपोषण के संभावित कारण चलिए देखते हैं। कुपोषण कई कारणों से हो सकता है, परंतु कुपोषण की स्थिति के लिए मुख्य रूप से निम्न कारण उत्तरदायी हैं। नंबर एक, व्यक्ति को पर्याप्त मात्रा में आहार प्राप्त न होना। चलिए देखते हैं इसके अंतर्गत। यदि व्यक्ति को किसी कारणवश पर्याप्त मात्रा में भरपेट भोजन उपलब्ध नहीं हो तो स्वतः ही उसके शरीर में पौष्टिक तत्वों की कमी हो जाएगी एवं वह कुपोषण से शीघ्र ग्रसित हो जाएगा। नंबर दो, पोषक तत्वों की मांग की पूर्ति न होना। चलिए देखते हैं इसके अंतर्गत। यदि व्यक्ति अपने आहार में विविध खाद्य पदार्थों को सम्मिलित नहीं करता तथा संतुलित आहार ग्रहण नहीं करता है तो उसके शरीर में कई पोषक पोषक तत्वों या पौष्टिक तत्वों की कमी हो सकती है। ऐसी स्थिति में व्यक्ति के आहार में प्रायः विविधता नहीं होती है, जिससे उसके भरपेट भोजन तो प्राप्त होता है, परंतु सभी पौष्टिक तत्वों की शारीरिक आवश्यकता की पूर्ति नहीं हो पाती है, फलतः वह कुपोषण का शिकार हो जाता है। नंबर तीन, आयु, लिंग, क्रियाशीलता एवं शारीरिक व्यवस्था के अनुरूप भोजन की अनुपलब्धता। चलिए देखते हैं इसके अंतर्गत। अलग अलग आयु, लिंग, क्रियाशीलता एवं शारीरिक आवश्यकता के लोगों की पौष्टिक तत्वों की मांग भिन्न भिन्न होती है। उदाहरण के लिए किशोरावस्था एक वृद्धि काल है, जिसमें वृद्धि कारक पोषक तत्वों की शारीरिक शरीर में अधिक आवश्यकता होती है। अधिक शारीरिक श्रम करने वाले व्यक्ति को अधिक ऊर्जा की आवश्यकता होती है। विशेष शारीरिक अवस्थाओं में भी पौष्टिक तत्वों की आवश्यकता में परिवर्तन आता है। यदि इन परिस्थितियों में शारीरिक आवश्यकता के अनुरूप पौष्टिक तत्व की पूर्ति न हो तो व्यक्ति कुपोषण से ग्रस्त हो सकता है। नंबर चार, आर्थिक कारण। व्यक्ति की आर्थिक स्थिति खाद्य पदार्थों की उपलब्धता एवं चुनाव को प्रभावित करती है। निम्न आय वर्ग के व्यक्ति अपने दैनिक आहार में महंगी खाद्य वस्तुओं को सम्मिलित नहीं कर पाते हैं। इनकी क्रय शक्ति कम होती है। इनके द्वारा ग्रहण किए जाने वाले आहार मात्रा एवं गुणवत्ता दोनों ही दृष्टियों में अपूर्ण हो सकता है एवं व्यक्ति कुपोषण से ग्रसित हो सकता है। नंबर पाँच, सामाजिक एवं सांस्कृतिक कारक। सामाजिक कारक जैसे रीति रिवाज, विशेष अवस्थाओं में प्रतिबंध, खाद्य पदार्थ, उपवास आदि प्रथाएँ भी व्यक्ति के शरीर में कुपोषण उत्पन्न करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। नंबर छः, अज्ञानता। अज्ञानता भी कुपोषण को जन्म देने वाला एक महत्वपूर्ण कारक है। कई बार व्यक्ति अज्ञानतावश पौष्टिक तत्वों से युक्त भोज्य पदार्थों को अपने आहार में सम्मिलित नहीं करते हैं। यह धारणा यह धारणा भी गलत है कि केवल महंगे खाद्य पदार्थों के सेवन से ही उत्तम स्वास्थ्य प्राप्त किया जा सकता है। सस्ते मौसमी फल एवं सब्जियों से भी पोषक तत्व जैसे विटामिन एवं खनिज लवणों की आवश्यकता की पूर्ति की जा सकती है।
शोध द्वारा यह सिद्ध हो चुका है कि मोटे अनाज को आहार में स्थान देना स्वास्थ्य की दृष्टि से श्रेष्ठकर है। यदि खाद्य पदार्थों को रोकने के दौरान अज्ञानतावश अज्ञानतावश उचित विधि का प्रयोग न किया जाए तो पौष्टिक तत्वों की हानि हो जा हो सकती है। नंबर सात, अस्वास्थ्यकर वातावरण। यदि व्यक्ति स्वयं एवं भोजन की साफ सफाई पर विशेष ध्यान नहीं देते तो अतिसार, संक्रमण आदि से ग्रस्त हो सकते हैं। यदि यह लंबे समय तक चलता है तो कुपोषण का कारण बन सकता है। इसके साथ ही यदि व्यक्ति दूषित वातावरण में निवास करता है तो ऐसी स्थिति में उसे पर्याप्त सूर्य का प्रकाश एवं शुद्ध वायु नहीं मिल पाती है। ऐसी परिस्थितियां भी व्यक्ति में कुपोषण का कारण बन सकती हैं। नंबर आठ, दोषपूर्ण पाचन एवं अवशोषण। यदि व्यक्ति का पाचन संस्थान रोगग्रस्त है तो उसके द्वारा ग्रहण किए गए आहार का पाचन एवं पौष्टिक तत्वों का अवशोषण होगा। यह स्थिति कुपोषण उत्पन्न कर सकती है। नंबर नौ, दोषपूर्ण भोजन संबंधी आदतें। दोषपूर्ण भोजन संबंधी आदतें जैसे केवल स्वाद की दृष्टि से भोजन ग्रहण करना, उचित समय पर भोजन न ग्रहण करना, अधिक तला एवं मसाले युक्त भोजन ग्रहण करना आदि भोजन संबंधी दोषपूर्ण आदतें भी कुपोषण का संभावित कारण बन सकती हैं। दोस्तों, आज का वीडियो अच्छा लगा तो हमारे वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।